अगर हम लोग फर्स्ट ऑफ ऑल देखें हमारे जो होम स्क्रीन है तो होम स्क्रीन के अंदर हमें बिल्कुल भी चेंज नहीं देखने को मिलता है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो जो होम स्क्रीन का इंटरफेस है वो सेम वन you आई 3.1 की तरह ही है और वन you आई 3.1 एंड 3.5 में यहाँ पे बिल्कुल भी चेंज नहीं आया। जैसे कि आप लोग देख सकते हो यहाँ पे विजेट्स भी सेम टू सेम है, बस यहाँ पे थोड़े से बैकग्राउंड कलर्स को ऐड कर दिया गया है। तो एंड्रॉयड 12 का यहाँ पे ये खासियत है कि इसके अंदर आपको थोड़ा मटेरियल लुक देखने को मिलता है, तो वही सेम आपको वन you आई के अंदर भी देखने को मिलने वाला है। उसी के बाद आप लोग यहाँ पे आके सेटिंग पे लॉन्ग प्रेस करके सेटिंग्स में आके आप लोग कुछ इस टाइप से अपने विजेट्स को सर्च कर सकते हो और जो विजेट्स हैं उसका इस बार इंटरफेस थोड़ा सा यहाँ पे चेंज करा गया है। तो ये बात आपको देख के काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग लगने वाली है। जो विजेट्स का लुक है वो थोड़ा सा यहाँ पे चेंज कर दिया गया है।
साथ साथ
अगर आप लोग चाहो तो आप लोग अपनी होम स्क्रीन के अंदर सैमसंग इंटरनेट का भी, जो आपको सैमसंग की इंटरनेट एप्लीकेशन मिलती है, इसका आप लोग विजेट ऐड कर सकते हो। तो ये चीज़ देख के काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी एंड प्रैक्टिकल लाइफ में भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, क्योंकि बहुत सारे लोग गूगल क्रोम को कॉन्फ़िगर नहीं करते, उसके बदले वो लोग सैमसंग इंटरनेट को यूज़ करते हैं। तो अगर आप लोग सैमसंग इंटरनेट अच्छा लगता है तो आप लोग उसका सर्च बार विजिट यहाँ पे ऐड कर सकते हो होम स्क्रीन के अंदर।
साथ साथ।
जैसा कि आप सभी को पता होगा सैमसंग भी एक काफ़ी ज़्यादा लीडिंग ब्रांड है एंड बहुत सारी जो कंपनीज़ है like one plus, Oppo and Vivo and आज अलग अलग जो चाइनीज़ ब्रांड्स हैं ये सब अपने डिवाइसेस के अंदर होम स्क्रीन लॉन्चर के अंदर ही एक ऐसा ऑप्शन प्रोवाइड करती हैं जिसके अंदर आप लोग काफ़ी ज़्यादा ईजिली कोई सा भी थर्ड पार्टी आइकन पैक लगा सकते हो। तो ये चीज़ सैमसंग ने भी अब यहाँ पे प्रोवाइड कर दी है। यस, आप लोग वन you आई 4.0 बीटा के अंदर वाला फीचर देखने को मिल रहा है और जब स्टेबल होगा तब आप लोग अपने डिवाइस के अंदर कोई से भी आइकन पैक को इनेबल कर सकते हो, एज एन आप लोग उसको कस्टम आइकन पैक अपने डिवाइस के अंदर लगा सकते हो। तो ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा अच्छी है जो कि वन you आई 4.0 के अंदर सैमसंग के डिवाइसेस के अंदर देखने को मिल रहा है। अगर हम लोग बात करें यहाँ पे लॉक स्क्रीन की, तो लॉक स्क्रीन का भी आप लोगों को जो इंटरफेस है वो कुछ इस टाइप से कर दिया गया है। थोड़ा सा यहाँ पे लॉक स्क्रीन का इंटरफेस आप लोग देख सकते हो, थोड़ा यहाँ पे पर्सनलाइज करा गया है, थोड़ा सा आपको यहाँ पे मैनेज, वेल मैनेज करा गया है अगर हम लोग कंपेयर करें with the one you आई 3.1। जो आपको होम स्क्रीन यहाँ पे लॉक स्क्रीन की क्लॉक देखने को मिलती है वहाँ पे मिडल में कर दी गई है, पहले साइड में थी अब मिडल आ गई है। एंड उसी के साथ साथ आप लोगों का जो वर्ल्ड यहाँ पे, अ, म्यूज़िक प्लेयर है वो भी कुछ इस टाइप से शो हो रहा है। और यहीं पे अगर हम लोग साइड में स्वाइप करें तो आपको साइड में स्वाइप करके कुछ भी यहाँ पे नया चेंज नहीं देखने को मिलता है। जो चीज़ें पहले थी वही सेम आपको अभी भी देखने को मिलती हैं। तो यहाँ पे इतना बड़ा कोई इंटरफेस आप लोगों को चेंज नहीं देखने को मिलता है लॉक स्क्रीन के अंदर। लॉक स्क्रीन के अंदर जो बेसिक चेंज है वो आपकी बस होम स्क्रीन यहाँ पे लॉक स्क्रीन की यहाँ पे क्लॉक के अंदर आया है, तो इसको आपको यहाँ पे देखना पड़ेगा।
अगर हम लोग एक बार देखें यहाँ पे कंट्रोल सेंटर की, या फिर आप लोग इसको नोटिफिकेशन पैनल भी कह सकते हो, नोटिफिकेशन पैनल का लुक एकदम डिट्टो सेम है वन you आई 3.1 के तरह ही। यहाँ पे कोई बड़ा मेजर चेंज नहीं आया है। यहाँ पे एक छोटा सा चेंज आया है कि जो आप लोगों का ब्राइटनेस स्लाइडर था, ब्राइटनेस स्लाइडर को आपको थोड़ा सा थिक कर दिया गया है। यहाँ पे ब्राइटनेस स्लाइडर पहले एक हमें एक डंडी देखने को मिलती थी, अब उस डंडी को थोड़ा सा थिक करके यहाँ पे एक बार बना दिया गया है। बस ये एक छोटा सा चेंज आया है यहाँ पे हमें नोटिफिकेशन पैनल के अंदर। एंड अगर हम लोग बात करें इसके यहाँ पे नोटिफिकेशंस की, तो नोटिफिकेशंस के अंदर भी इतने बड़े कोई चेंजेस नहीं देखने को मिले। जो नोटिफिकेशंस पहले शो करते थे उसी टाइप के नोटिफिकेशन शो करते हैं, बट यहाँ पे थोड़ा सा आपको कर्विस डिज़ाइन देखने को मिल चुका है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो जो साइड में एजेस है वो थोड़े से कर्व देखने को मिलते हैं, तो ये चीज़ भी आपको यहाँ पे थोड़ी सी देखनी पड़ेगी। के बाद हम लोग बात करते हैं यहाँ पे कैमरा सेटिंग्स की, तो कैमरा के अंदर यहाँ पे बिल्कुल भी चेंज आपको ज़्यादा नहीं देखने को मिलेंगे। जस्ट आपके थोड़े से U I based minor changes हैं और कुछ न्यू फीचर्स ऐड हुए हैं जिनके बारे में आप लोगों को यहाँ पे बता देता हूँ। सबसे पहले तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पे फोकस इन्हेंसर आपको पहले से ही था वन you आई 3.1 के अंदर अवेलेबल और इसके अंदर भी अवेलेबल हो गया है, और आपके जो जो बचे हुए डिवाइसेस थे उन सबके अंदर वन you आई 4.0 के साथ आ जाएगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो जो इंटरफेस है वो हल्का फुल्का आपको चेंज देखने को मिलता है। पहले यहाँ पे जो गैलरी का आइकन था वो पूरा रेड आइकन आता था, बट इस बार थोड़ा ब्लैक कर दिया गया है। एंड इसका जो आपको यहाँ पे इंटरफेस देखने को मिलता था वो भी आपको हल्का सा एकदम चेंज देखने को मिलता है। और यहाँ पे आपका जो अल्ट्रा वाइड जूम एंड इसके बीच में आपको यहाँ पे लुक देखने को मिलता था, इसको भी थोड़ा सा बदला गया है। बस यहाँ पे इतना सा चेंज है और बाकी यहाँ पे कोई भी चेंज नहीं करा गया है। अगर बात करें हम लोग कैमरा सेटिंग्स की, तो कैमरा सेटिंग्स के अंदर भी कुछ इतने ज़्यादा बड़े चेंजेस नहीं आए हैं। बस आपको वीडियो स्टेबलाइजेशन का जो ऑप्शन था वो पहले कैमरे के अंदर ही आता था, वहाँ से हटा के इसको सेटिंग्स के अंदर ऐड कर दिया गया है, और ऑटो एचडीआर को भी, तो ये चीज़ वहाँ से रिप्लेस करके यहाँ ऐड करी गई है। तो ये एक छोटा सा माइनर चेंज है जो आपको वन you आई 4.0 के अंदर कैमरा सेटिंग्स के अंदर देखने को मिलने वाला है। अंदर जो आप लोगों का अल्ट्रा वाइड एंड यहाँ पे जो वाइड एंगल है उसके अंदर आप लोग इस बार प्रो मोड के अंदर से ही स्विच भी कर सकते हो। तो ये चीज़ देखने में काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव है एंड यहाँ पे जो आपका लुक है वो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग देखने को मिलने वाला है। प्रो मोड भी आपका ज़्यादा कुछ यहाँ पे चेंजेस नहीं देखने को मिले। प्रो मोड की इन लोगों ने बोला है कि स्टेबिलिटी को और इम्प्रूव करा गया है। देखते हैं आगे इन the future क्या होता है जब ये अब आपको वन you आई 4.0 पब्लिकली अवेलेबल होता है। के बाद अगर हम लोग देखें यहाँ पे गैलरी की, तो गैलरी के अंदर भी यहाँ पे कुछ ज़्यादा बड़े चेंजेस नहीं करे गए हैं। जो पहले गैलरी थी वही देखने को मिलती है और यहाँ पे आपका इंटरफेस भी एकदम सेम ही है। यहाँ पे आपके जो यहाँ पे टॉगल्स हैं इनको नीचे कर दिया गया और जो नीचे पहले से ही थे, तो यहाँ पे इतना बड़ा कोई चेंज नहीं देखने को मिलता है। यहाँ पे आपको एल्बम्स के अंदर भी सेम एल्बम इसी टाइप के देखने को मिलते हैं। आप लोग इनका थोड़ा सा लुक चेंज कर सकते हो बाई स्वाइपिंग देम, है ना। थोड़ा सा आप लोग ऐसे कर सकते हो, बाकी इस इंटरफेस एकदम टोटल सेम है। लोग गैलरी के अंदर डायरेक्टली यहीं से सर्च कर सकते हो वीडियो, सिंगल टेक एंड कुछ इस टाइप के ऑप्शंस आप लोगों को यहाँ पे गैलरी के अंदर ही प्रोवाइड करे गए हैं। और अगर आप लोग कोई भी स्क्रीनशॉट या फिर फोटो की डिटेल चेक करना चाहते हो तो आपको सिंपली स्वाइप अप करना है एंड आप लोग उसकी डिटेल्स को कुछ इस टाइप से चेक कर पाओगे। और अगर उसकी लोकेशन एडेड होगी तो आपकी लोकेशन इन्फॉर्मेशन भी ये शो कर देगा। और अगर बात करें हम लोग गैलरी सेटिंग्स की, तो गैलरी सेटिंग्स के अंदर आप लोगों को फुल स्क्रीन स्क्रोलिंग का ऑप्शन ऐड करा गया है एंड उसी के साथ साथ आपको यहाँ पे ट्रैश को इनेबल डिसेबल करने का ऑप्शन यहाँ पे अभी भी अवेलेबल है, जो कि कहा जा रहा था कि रिमूव कर दिया जाएगा, बट ये अभी भी अवेलेबल है। और आप लोग सो प्लेसेस नेम आप लोग ये भी देख सकते हो। तो ये चीज़ें आप लोगों को छोटी छोटी चीज़ें जो गैलरी के अंदर भी ऐड करी गई। अंदर आपका जो यहाँ पे एडिटिंग वाला ऑप्शन था उसको थोड़ा सा और इन्हेंस करा गया है। यहाँ पे सैमसंग का बोलना है कि यहाँ पे हमने कुछ फिल्टर्स को ऐड आउट करा है, बट अभी one U I four point zero beta update के अंदर तो इतने ज़्यादा कोई फिल्टर देखने को मिल नहीं रहे हैं। आगे देखते हैं इन द फ्यूचर जब ये अपडेट स्टेबल हो जाएगा तब इसके अंदर क्या क्या नए फीचर्स आपको देखने को मिलते हैं। अब आप लोगों का जो सैमसंग की मैसेजिंग एप्लीकेशन है इसके अंदर आपके थ्री डी एनिमेटेड स्टिकर्स का सपोर्ट आ चुका है। अगर आप लोग यूज़ करते हो कुछ इस टाइप के थ्री डी एनिमेटेड स्टिकर्स अपने मैसेजिंग एप्लीकेशन के अंदर तो आप लोग इस टाइप से यूज़ कर सकते हो। आप लोगों को कुछ इस टाइप के डिफ़ॉल्ट स्टिकर्स देखने को मिलेंगे। इसी के साथ साथ आप लोग यहाँ पे third party content to use एक सेटिंग देखने को मिल जाती है। यहाँ से जाके आप लोग बिटमोजी, मोजी टॉक एंड यहाँ पे जो अलग अलग आप लोगों के इमोजीज़ के एप्लीकेशंस हैं इनको आप लोग यूज़ कर सकते हो as an third party application. तो ये चीज़ भी आपको काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग देखने को मिलने वाली है अगर आप लोग सैमसंग की मैसेजिंग एप्लीकेशन को यूज़ करते हो। और जो डिजिटल वेलबींग है ये एकदम एक्यूरेटली सेम है जो आपको वन you आई 3.1 के अंदर देखने को मिलती थी। बस यहाँ पे एक छोटा सा चेंज करा गया है, आप लोगों को नीचे एक ऑप्शन ऐड करा गया है फोकस मोड के अंदर। फोकस मोड के अंदर अब आप लोग अपनी ड्राइविंग को भी फोकस कर सकते हो। अगर आप लोग ड्राइविंग कर रहे हो तो आप लोग फोकस मोड को तब इनेबल करके आप ड्राइविंग मोड में अपने डिवाइस को इनेबल कर सकते हो। लाइक आप लोगों को पता होगा कि सैमसंग की जब जे सीरीज़ आती थी तब बाइक मोड आता था, बाइक मोड की एस बाइक मोड ऐसी करके एक ऑप्शन आता था जो सेम आप अब डिजिटल वेलबींग के थ्रू यूज़ कर सकते हो अपने वन you आई 4.0 में अपने कोई से भी डिवाइस के अंदर। तो ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, एक पुराना फीचर जिसको सैमसंग ने वापस से वन you आई 4.0 के साथ नए डिवाइसेस के साथ इंटीग्रेट कर दिया है। जो आपकी सैमसंग की कैलेंडर एप्लीकेशन देखने को मिलती है, कैलेंडर एप्लीकेशन के अंदर भी आपको एक छोटा सा चेंज देखने को मिला है। आप लोग यहाँ पे इंटरफेस है जो उसको देख सकते हो, थोड़ा सा यहाँ पे कॉम्प्लिकेटेड कर दिया गया है। मुझको नहीं पता कि सैमसंग ने ऐसा क्यों करा, बट ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड लग रहा है मुझको। यहाँ पे आप लोगों को जो डेट्स हैं उन्हीं के साथ साथ छोटे छोटे टेक्स्ट में उनके जो इवेंट्स आने वाले हैं वो दिखा रहे दिखाया जा रहा है। तो ये चीज़ सही है, देखो प्रैक्टिकल लाइफ में तो सही है, बट हल्की सी कॉम्प्लिकेटेड है, थोड़ा समझने में कॉम्प्लिकेशंस आ सकते हैं। तो ये चीज़ मुझे थोड़ी सी एनोइंग लगी। उसी के बाद आप लोग अपने कैलेंडर के सैड बना सकते हो। जो आप लोगों के कैलेंडर सैड बनेंगे वो आपको कुछ इस टाइप से कलर वगैरह का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। एंड उसी के साथ साथ आप लोग डायरेक्टली इनको जो कैलेंडर का आपको यहाँ पे सैड आपने बनाया उसको आप लोग विजिट के रूप में as an home screen widget add कर सकते हो अपनी होम स्क्रीन के अंदर। तो ये चीज़ भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, बट कैलेंडर का ये वाला चेंज मुझे थोड़ा अजीब लगा। आपको यहाँ पे कुछ और ऑप्शंस ऐड करे गए हैं डिवाइस केयर के अंदर। आपको पता होगा सैमसंग का डिवाइस केयर काफ़ी ज़्यादा अच्छे से वर्क करता है एंड सैमसंग के डिवाइसेस के अंदर ये वाला जो फीचर है काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग भी होता है। तो अगर आप लोग मानो कि आपके डिवाइस में काफ़ी ज़्यादा बैटरी ड्रेनिंग इशूज़ आ रहे हैं तो आप लोग प्रोसेसिंग स्पीड को कर सकते हो यहाँ पे कॉन्फ़िगर। आप लोगों को जस्ट जाना है बैटरी सेटिंग्स के अंदर एंड आप लोग यहाँ पे फास्ट चार्जिंग को enable disable, super fast charging को इनेबल डिसेबल, या फिर अगर आप लोगों के डिवाइस में वायरलेस चार्जिंग है तो आप लोग उसको भी इनेबल या फिर डिसेबल कर सकते हो। तो ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। और आपको एक ऑप्शन ऐड करा गया है protect battery to extend the life spans of the battery limit the maximum charge to 85%। तो 85% होते ही आप लोगों के डिवाइस की जो बैटरी है उसको चार्ज लेना बंद कर देगा। इससे ये सैमसंग का कहना है कि आप लोगों की बैटरी लाइफ को और ज़्यादा इम्प्रूव करा जाता है। तो ये चीज़ भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। बैटरी को लेके इस बार काफ़ी ज़्यादा बड़े-बड़े चेंजेस करे गए हैं वन you आई 4.0 के अंदर, जो कि आप लोगों को यहाँ पे कॉन्फ़िगर ज़रूर से करने चाहिए। साथ साथ आप लोग डिवाइस केयर के अंदर भी डायग्नोसिस कर सकते हो अपने डिवाइस का कि आपके डिवाइस की ऐसी कौन सी चीज़ है जो अच्छे से वर्क नहीं कर रही है, ये आपको बता देगा। Then आप लोग सैमसंग केयर के अंदर जाके उसको कॉन्फ़िगर कर सकते हो और अपने डिवाइस को रिपेयर के लिए भी भेज सकते हो। तो ये चीज़ भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है सैमसंग केयर एप्लीकेशन के अंदर, जो आप लोगों को अभी देखने को मिल रही है।
वन यू
4.0 का मेजर एंड लास्ट फीचर जो मैं आप लोगों को बताता हूँ, यहाँ पे आपको परमिशन यूसेज हिस्ट्री देखने को मिलती है एक सेटिंग्स। यहाँ पे आप लोग अपनी परमिशंस को ए टू जेड अच्छे से कॉन्फ़िगर कर सकते हो। चलो ये बात तो रही, ये बात पहले भी लीक हुई थी कि वन you आई 4.0 के अंदर कॉन्फ़िगरेशन काफ़ी ज़्यादा अच्छी होने वाली है परमिशंस की। तो इस बार को हम इस चीज़ को हम लोग यहाँ पे टेस्ट भी कर लेते हैं। आप लोग जब भी यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन को इंस्टॉल करते हो तो यहाँ पे वो पहले ही परमिशन मांगेगा कि आपको इसकी परमिशन को अलाउ करना है या फिर डिसअलाउ। जैसे आप लोगों का वेदर है, या आप लोगों की परमिशन कुछ इस तरीके से मांगेगा कि ये आपकी नोटिफिकेशन परमिशंस मांग रहा है, आप लोगों के हाथ में होगा कि आप लोग इसको अलाउ डिसअलाउ कर सकते हो। ये बात तो रही, चलो बात की बात। अब अगर आप लोग कहीं पे भी अपनी परमिशन देते हो नॉन लोकेशन की, तो आप लोग Instagram या फिर कोई भी ऐसी एप्लीकेशन है जहाँ पे आप लोग करते हो, तो आप लोग यहाँ पे अपनी लोक यहाँ पे जो लोकेशन है उसको अपने हाथ से सेट आउट कर सकते हो, approximate location only this time, या फिर आप लोगों को लोकेशन का भी, जैसे आपका ऐप था ना, ऐप परमिशन आप लोग देते थे कि this time या फिर ऑलवेज की, तो वही सेम चीज़ आपको इस बार लोकेशन के साथ भी करने को ऑप्शन देखने को मिलता है। तो ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। और जो आप लोगों का यहाँ पे डिज़ाइंड ओल्डर वर्जन, जो आप लोग ओल्डर वर्जन इंस्टॉल करते हो तो उसका भी आपको यहाँ पे कुछ ऑप्शन देखने को मिलेंगे जो कि आप लोगों की परमिशन को काफ़ी ज़्यादा अच्छे से प्रोवाइड करेंगे। तो ये चीज़ भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है जो कि सैमसंग ने इस बार प्रोवाइड कर दिया है। और वन you आई के अंदर प्राइवेसी को रिलेटेड काफ़ी ज़्यादा अच्छी सेटिंग्स को यहाँ पे चेंज करा गया। बस आज की वीडियो में बस इतने था।
गया है।
आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो। आपको पता है कि मैंने इस वीडियो में बहुत कम फीचर्स बताए क्योंकि बहुत सारे यूट्यूबर्स ने आपको बहुत सारे फीचर्स बता चुके हैं, बट जो मेन इसेंशियल फीचर्स हैं वो मैंने आप लोगों को बताए। तो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो आप लोग इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर से कर सकते हो। मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye and see you all guys in our very next video.